नमस्कार दोस्तों, हम वापस से अपने इस वीडियो को टेलीग्राम चैनल के ऊपर से स्टार्ट करेंगे। दोस्तों ये हमारा टेलीग्राम चैनल है जिसके ऊपर हम डेली कुछ ना कुछ अपडेट देते ही रहते हैं। अगर आप भी ऑप्शन ट्रेडर हैं, बैंक निफ्टी के ऑप्शंस के ऊपर इंटरेस्टेड हैं ट्रेड करने में, बिल्कुल जुड़िए हमारे इस टेलीग्राम चैनल के ऊपर। हमने आज भी हमारे जो प्रीमियम मेंबर्स हैं दोस्तों, उनके लिए जो लेवल निकल के आया था उसको बिल्कुल फ्री में यहाँ पे पोस्ट कर दिया था और इसमें हमारे जो टारगेट्स हैं वह ऑल टारगेट आज हमें अचीव होते हुए देखने को मिले हैं और काफ़ी ट्रेडरों ने बहुत अच्छे तरीके से पैसा भी अर्न किया हुआ है इस लेवल के माध्यम से, इस लेवल को देख के। तो बिल्कुल आप जुड़िए हमारे इस टेलीग्राम चैनल के ऊपर। नहीं जुड़े हैं, आप नहीं जान रहे हैं जुड़ना कैसे है, हमने लिंक डाल दिया है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से प्रॉपर आप जुड़ सकते हैं या टेलीग्राम चैनल के ऊपर आके सर्च करेंगे NK Trading Mitra, तो आपको हमारा यूट्यूब चैनल मिल जाएगा प्रॉपर। हमारा यूट्यूब का लोगो भी यहाँ पे प्रॉपर लगा हुआ है, तो यहाँ प्रॉपर आप जुड़ सकते हैं। आगे हम बात करेंगे दोस्तों Maruti Suzuki इंडिया लिमिटेड के ऊपर। मैं डे के टाइम फ्रेम में सबसे पहले समझा देता हूं आपको कुछ इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उनको, इसके बाद देखेंगे क्या कर सकते हैं हम आगे। देखिए इस पॉइंट से हम शुरू करेंगे। यहाँ से आप देखेंगे तो प्रॉपर एक अप मूव मूवमेंट हमें देखने को मिला। बड़े बड़े कैंडल यहाँ से बनना स्टार्ट हुए हैं। देखिए दो कैंडल बना अचानक से, बहुत बड़ा मूवमेंट था दोनों दिन, दो कैंडल बड़े बड़े हमें देखने को मिले। इसके बाद प्रॉपर यह साइडवेज में आ गया, कंसोलिडेशन फेज आप कह सकते हैं। छह सात दिन का एक कंसोलिडेशन फेज चला। इसके बाद फिर कंटिन्यू हुआ दो से तीन कैंडल प्रॉपर बहुत अच्छे तरीके से हमें मूवमेंट देखने को मिले यहाँ पे। इसके बाद फिर यहाँ से प्रॉपर आप दस से बारह दिन का कंसोलिडेशन कह सकते हैं। इसके बाद फिर एक मूवमेंट आया, इसमें भी मूवमेंट अच्छे थे, बहुत अच्छे तरीके से हमने कैप्चर भी किया हर एक पॉइंट को। इसके बाद अभी फिर कंटिन्यू या एक साइडवेज जोन था या कंसोलिडेशन फेज था, उसी में ट्रेड हो रहा था कंटिन्यू। यहाँ पे आप देखेंगे तो एक उचित लेवल का सपोर्ट लेते हुए यह चला है अभी कंटिन्यू। इसके बाद आज का मूवमेंट हमारे लिए बहुत अच्छा था, बहुत ही शानदार था, क्योंकि हमने जैसे ही इस पॉइंट को निकला इसके बाद हम कैप्चर कर लिए इस पॉइंट को। जैसे यहाँ पे देखिए मैं लाइन ड्रॉ कर रखा हूँ, लाइव मार्केट में ही था उस समय। तो ये जो हमारे अपडेट थे वह हमारे प्रीमियम मेंबर्स हैं उनके लिए मैंने इस स्टॉक्स को आज दिया हुआ था, प्रॉपर इस लेवल के ऊपर निकला तब।
मैं इसमें फ्री में अपना एनालाइज वीडियोस नहीं डाल पाया था कल, उसके लिए आप सभी से माफ़ी चाहूँगा। तो आज का मूवमेंट बहुत अच्छा था, प्रॉपर हमें तो एग्जिट करने का मौका ही नहीं मिला, लास्ट टाइम में ही हमने एग्जिट किया हुआ है आज इस स्टॉक्स के ऊपर भी। तो अब ये दोस्तों मूवमेंट्स आपको समझ में आ चुके होंगे कि एक अच्छा मूवमेंट आता है, फिर साइडवेज बनता है, फिर अच्छा मूवमेंट आया, फिर साइडवेज हुआ, फिर अच्छा मूवमेंट, फिर साइडवेज, और सेम चीज़ें, फिर अच्छा मूवमेंट है यह। अब क्या हो सकता है आने वाले टाइम में प्रॉपर एक साइडवेज बनेगा। तो अब आगे क्या करना चाहिए आपको डिसाइड हो चुका होगा, आपको एनालाइज हो चुका होगा। आगे मैं नेक्स्ट ट्रेडिंग डे में तो अवॉइड करूंगा, क्योंकि आज अच्छा प्रॉफिट जो बन चुका है, बहुत अच्छा मूवमेंट था। इस लेवल के अगर हाई को काटेगा तो एक बार मैं सोचूंगा, आज के हाई को काटेगा तब। आज का जो हाई है आठ हजार एक सौ इक्यासी रुपये, आठ हजार एक सौ अट्ठाईस रुपये का ये जो हाई दिख रहा है आपको अभी का, उसको अगर निकालता है प्रॉपर, थोड़ा सा गैप अप होके इस तरीके से, तब मैं इंटर करूंगा प्रॉपर। लेकिन इसके नीचे अगर कहीं पर भी ट्रेड होता है तो मैं कल के लिए अवॉइड करूंगा इस स्टॉक्स को। नेक्स्ट डे से हम वापस से इंट्राडे के लेवल में आपको प्रॉपर प्रोवाइड कराऊंगा, क्योंकि आज बहुत बड़ा मूवमेंट हो चुका है। कल जहां भी जाएंगे हम ज़्यादा चांस है फंसने का। और एक बात बताऊं, अगर आप आज प्रॉफिट बना लिए हैं, मान लीजिए आज आपने कितना क्वांटिटी, एक हज़ार क्वांटिटी मान लीजिए आप आपने लगाया था इसमें, और आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट देखने को मिला, आपके टारगेट अचीव हुए, आपके एनालाइज सही गया, सारा चीज़ ठीक हुआ। अब अगले दिन भूल के भी ये गलती मत कीजिएगा कि इसके जगह पे दोबारा हम एक हज़ार क्वांटिटी लगा दें, क्योंकि कल ज़्यादा चांस है आपका यहाँ पे स्टॉप लॉस कट सकता है। तो कल के लिए कोशिश कीजिएगा कि वापस आप पाँच सौ क्वांटिटी के अंदर ट्रेड करेंगे। अगर आज आपने एक हज़ार क्वांटिटी में ट्रेड लगाया तो नेक्स्ट ट्रेडिंग डे में पाँच सौ क्वांटिटी का एक ट्रेड आप डालेंगे, उसमें एसएल भी पड़ता है। तो आपका आज का जो आया है उसमें से कितना परसेंट आपको सेफ रखना है, कुछ परसेंट को आपको सेफ रखना है नेक्स्ट ट्रेडिंग डे के लिए। जैसे आज आपने हंड्रेड परसेंट मान लीजिए बना, उसमें आप कल जो रिस्क लेंगे वो फिफ्टी परसेंट का ही लेंगे, उससे अधिक का ही लेना है। इस तरीके से जब आप ट्रेड करेंगे बहुत अच्छे मूवमेंट्स मिलेंगे, बहुत अच्छा जो लेवल आएगा वह मिलेगा और बहुत अच्छे टारगेट अचीव होंगे हमें। लेकिन हम वहीं पे गलती करते हैं, इमोशनली हो जाते हैं। जैसे आज हमने बड़ा प्रॉफिट अर्न कर लिया, अब नेक्स्ट ट्रेडिंग डे में उससे डबल करना चाहते हैं, तो इस तरीके का जो माइंडसेट है उसको हमको ठीक रखना है।
इसके बाद बाकी सब ठीक है। नेक्स्ट ट्रेडिंग डे के लिए मेरा इंट्राडे के लिए इस स्टॉक्स में कोई भी व्यू अभी नहीं है। और अगर कॉल या पुट की व्यू करें या कुछ सप्ताह का व्यू रखें तो प्रॉपर अभी एक बार इस हाई को निकलने दीजिए, इसके बाद ऊपर और जा सकता है। अगर नहीं गया तो प्रॉपर जिस तरीके से पैटर्न क्रिएट हो रहा है पैटर्न का वेट कीजिए। मैं अभी काफ़ी दिन से छोड़ दिया हूँ कॉल पुट का एनालाइज करना इस वीडियो के अंदर, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती थी इसलिए। तो प्रॉपर देखिए इस तरीके से साइडवेज एक बार बनने दीजिएगा, इसके बाद फिर से कॉल ऑप्शन को लेके जा सकते हैं। पुट ऑप्शन अगर आप चाहें लेना तो टॉप का स्टॉप लॉस रखिए कल, पुट को आराम से ले लीजिए, धीरे धीरे करके गिरेगा थोड़ा सा। फिफ्टी परसेंट तो आज के बढ़त का आना ही चाहिए यहाँ इस आसपास तक का, मतलब आज का जो भी अभी तक का यहाँ से यहाँ तक का जो मूवमेंट्स है उसका फिफ्टी परसेंट एक बार गिरेगा यह इस तरीके से। तो आप इसके लिए आप चाहें तो पुट प्रॉपर उठा सकते हैं आज के हाई के ऊपर का स्टॉप लॉस रख के। टारगेट और स्टॉप लॉस को आप एक अनुपात दो के रिस्क रिवार्ड में मेंटेन रखेंगे, बहुत अच्छा रहेगा। कभी कभी जैसे आज मौका मिला तो वहाँ पे अपने जो प्रॉफिट्स के वाले टारगेट्स हैं उसको बड़ा कर दिए। फिफ्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम में आपको दिखाऊं बहुत क्लियर देखने को मिलेगा। देखिए फिफ्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम में हमने जैसे ही इस पॉइंट को क्रॉस किया यह प्राइस इंटर कर गए यहाँ पे। अब स्टॉप लॉस हम नीचे लगा के रखे हैं इस पॉइंट पे, मूवमेंट आया यहाँ तक मूवमेंट ठीक था, आने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा साइडवेज बना। यहाँ पे अब घबराने की जरूरत ही नहीं था क्योंकि बहुत अच्छा मूवमेंट हमें एक बार देखने को मिल चुका था, क्योंकि बहुत अच्छा मूवमेंट यहाँ से यहाँ हमें देखने को मिला। अब यहाँ प्रॉपर एक पैटर्न क्रिएट कर रहा था, इस पैटर्न का हम वेट कर रहे थे। अगर यहाँ पे यहाँ पे अगर इसके नीचे हमको आता प्राइस देखने को मिलता प्रॉपर हम एग्जिट कर जाते, यहाँ पे कोई भी रिस्क नहीं लेते हम। लेकिन क्या किया मार्केट ने, इसके ऊपर काट दिया, फिर हम क्यों निकले, निकलने का कहीं पे कोई सवाल ही नहीं उठता है। फिर कंटिन्यू आप देख सकते हैं एक भी कैंडल पिछले कैंडल के लोगों के नीचे नहीं आया, तो कहाँ पे आप निकलोगे, निकलने का कोई मौका दे तब ना निकलेंगे। बहुत अच्छा आज का मोमेंट बहुत ही शानदार था और बहुत अच्छा हमने कैप्चर भी किया है। इसके बाद हमारा एग्जिट पॉइंट या इस लेवल में था, रेड जो कैंडल आप देख रहे हैं ये हमारा एग्जिट पॉइंट था। एग्जिट करने का यहाँ पे खास रीजन ये है कि ये जो रेड कैंडल आप देख रहे हैं ये इस ग्रीन कैंडल के नीचे यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस आ गया था। उस दौरान जब भी इस तरीके का मूवमेंट आए अपने स्टॉप लॉस को पिछले कैंडल के लो के नीचे लगाते चलिए, एक अच्छा मूवमेंट मिलने के बाद, जैसे इस आसपास तक हमको अच्छा मूवमेंट मिल चुका था एक, इसके बाद हमने स्टॉप लॉस को क्या किया, हर कैंडल के नीचे वाले हिस्से में अपनी स्टॉप लॉस को रखते गए, ट्रांसफर करते गए, ऊपर खिसकाते गए या ट्रेलिंग करते गए, और एंड ऑफ द डे या एंड ऑफ द टाइम यहाँ पे हमारा एसएल कट्टा मान लीजिए और एग्जिट कर गए। यहाँ से यहाँ तक के सारे कैप्चर हुए हमारे जो मूवमेंट्स हैं वह। तो प्रॉपर इस तरीके से आप अपने लिए ट्रेडिंग प्लान बिल्डअप कीजिए, बनाइए, सोचिए कैसे कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं। बहुत सारे जो मूवमेंट्स आ रहे हैं, अधिक मूवमेंट वाले, बड़े मूवमेंट वालों को कैसे पकड़ना है, ये सब चीज़ें स्किल्स के ऊपर आएगा, विदाउट स्किल नहीं होगा। आप थोड़ा अध्ययन कीजिए, अध्ययन करेंगे इसके बाद ही हो पाएगा। और हर टाइम कोशिश कीजिए, या तो स्टॉप लॉस लीजिए या तो टारगेट लीजिए वन रुपया दो का, तब आपका जो स्किन है, जो पोर्टफोलियो है, जो फंड है वह बहुत अच्छा बना रहेगा। नहीं तो काफ़ी लोगों का जो फंड है वह धीरे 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 करके ड्रॉ डाउन हो जाता है, धीरे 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 करके ड्रॉ डाउन हो जाता है, पता ही नहीं चलता है कि पैसा गया कहाँ आखिर में और कहाँ पे हमने गलती की है। तो प्रॉपर अपनी गलतियों को खोजना शुरू कीजिए कि मैं आज इस ट्रेड में लिया हूँ, मेरा एसएल कटा, क्यों कटा, कैसे कटा, और उस टाइप का एसएल को नेक्स्ट ट्रेडिंग डे में कोशिश कीजिए फाइंड आउट करने का कि सेम पैटर्न है, सेम चीजें हैं, और यहाँ पे इस कारण से मेरा एसएल कटा था, ये थोड़ा सा निकला फिर आया तो इस कारण से एसएल कटा। तो वहां पे जो फेल हो रहा है उसके पॉइंट को समझना सीखिए, जानना सीखिए, क्योंकि हमने पिछले दिन यहाँ पे एसएल खाए थे, लेकिन आज हमको चार से पाँच दिन का प्रॉफिट एक ही दिन में हमें दे दिया। अगर हम निकल के जाते, यहाँ से हमने इंटर किया, हमारा स्टॉप लॉस टारगेट वन रुपया दो का रहता है, इस आसपास प्रॉपर हम एग्जिट कर जाते, तो ये समझदारी नहीं थी। समझदारी कब है? जब पूरे मूवमेंट्स को कैप्चर कर पाए धीरे धीरे करके। कभी कभी होता है जिसको हम नहीं कैप्चर कर पाते हैं तो उस दौरान अपना छोड़ दिए, लेकिन जब मौका मिले, जब चांस रहे उस दिन का नहीं छोड़ना चाहिए। यहाँ पे एक ही चीज था, स्टॉप लॉस हम इस रेंज बनाए यहाँ पे और इसके नीचे लगा दिए। अगर नीचे काटता है इसे तो प्रॉपर हम यहाँ से एग्जिट रहते, और ऊपर काट के निकल रहा है, इसके बाद तो कहीं पे मौका ही नहीं मिला। इस तरीके से आप देखिए किस तरीके से आप अपने आप को रख पाते हैं और पूरे प्रॉफिट को कैप्चर कर पाते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट ट्रेडिंग डे के लिए मेरा इंट्राडे के लिए कोई खास व्यू नहीं है, क्योंकि जो मूवमेंट्स आया है उसके बाद आप चाहें तो 8000 के नीचे एक सेल लगा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे कंसोलिडेशन चलेगा अभी, थोड़ा सा बाउंड स्पाइक भी मार सकता है नीचे, इसके बाद फिर ऊपर निकल जाए, ऐसा भी हो सकता है, या कंटिन्यू करेगा तो इस हाई को निकलने दीजिए तो वो एक बाइक कर सकते हैं।
एक्चुअली मैं लेवल दे ही दिया हूँ, आठ हज़ार के नीचे आप सेल कर सकते हैं और ऊपर के लिए आज के हाई के ऊपर जाए तो बाई कर सकते हैं। बाकी रिस्क रिवार्ड को आप एक अनुपात दो का मेंटेन रख लीजिएगा और जो भी आज बहुत अच्छे तरीके से इसमें प्रॉफिट अर्न किए हैं, कोशिश कीजिएगा कि आज का जो भी प्रॉफिट है उसके 50 परसेंट को ही नेक्स्ट ट्रेडिंग डे में एसएल कट जाए, उससे अधिक का ट्रेड नहीं करना है, उससे अधिक मार्केट को नहीं देना है आपके पैसा को। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। वीडियो आपको कैसा लगा एक बार कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल पर पहली बार आ रहे होंगे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। टेलीग्राम को अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है बिल्कुल जुड़ जाइए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक कीजिए, लिंक आपको वहाँ पे प्रॉपर मिल जाएगी। वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।